हाँ तो साथियों, आज हमारे पास Prateek Shivalik Sir की ये किताब आ गई है और आज इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं, देखते हैं कैसी किताब है, क्या है, और आपको एक रियल व्यू बताऊंगा कि क्या सच्चाई है इस किताब की और क्या आपको परचेज़ करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए। तो आइए इसको ओपन करते हैं। ओपन हालांकि मैंने कर ली थी, बट ये सर ने मुझे स्पेशली भेजी हुई है, है ना, एज ए गिफ्ट आप मान लो, जो भी मान लो। तो ये इसके अंदर से, इसमें से ये ये निकल के आ गई है बुक और ये देखिएगा इसका कवर पेज है और कवर पेज काफ़ी अच्छा है। इस, अच्छी बात यह कि ये बाइलिंगुअल है। किताब का नाम है पेडागॉजी एंड चाइल्ड डेवलपमेंट और ये प्रतीक सर क्यों खास हैं ये तो आप समझते ही हैं। ये डी ट्रिपल एस बी में थर्ड रैंक अचीव कर चुके हैं, fourth in K V S, C TET topper रहे हैं और दस साल से ज़्यादा का टीचिंग अनुभव है। केंद्रीय विद्यालय में गवर्नमेंट टीचर भी हैं और साथ ही साथ यूट्यूब पर भी ढाई लाख से ज़्यादा इनके सब्सक्राइबर्स देखने को मिल जाएंगे और बहुत ही बेहतरीन टीचर हैं ये साइकोलॉजी एंड पेडागॉजी के। तो इस एग्ज़ाम को इन्होंने, इसमें जिन एग्ज़ाम्स को इन्होंने शामिल किया उसमें सी टेट है, एस टेट है, रीट है, के वी एस है, N V S, D triple S B, मतलब ये लगभग हर किसी के लिए है। अच्छी बात जो मैं देख पा रहा हूँ वो है कि इसमें नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020 को भी शामिल किया गया है जो कि बिल्कुल लेटेस्ट है और इनविंसिबल पब्लिकेशन ने इसको पब्लिश किया है। और ये इसका बैक है। बैक में इन्होंने अपने स्टूडेंट्स के बारे में जानकारी दी है जो ऑलरेडी क्वालिफाई हुए हैं। इस किताब का जो प्रिंट रेट है that is five ninety nine. ये इसमें आपको, आप जब भी शॉप पर जाएंगे तो 25 से 30% का इसमें डिस्काउंट भी आपको अवेलेबल हो जाएगा और अमेज़ॉन से भी आप इसको ख़रीद सकते हैं, वहाँ पर भी ये अवेलेबल है। तो चलिए देखते हैं इस किताब में क्या ख़ास है। ये पहला फ्रंट पेज है, इसमें सर का नाम है और ये प्रीफेस में सर ने आपके लिए यहाँ पर आप ये जो लिंक्स दी हैं इनके ज़रिए आप प्रतीक सर के यूट्यूब से लेकर इंस्टाग्राम, फेसबुक, ट्विटर हर जगह आप जुड़ सकते हैं। इसके अलावा ये एक्नॉलेजमेंट दिया हुआ है और इसके बाद डिस्क्लेमर दिया हुआ है। और इसमें सबसे बड़ी बात है कि इसके कंटेंट में क्या-क्या है। कंटेंट में है मनोविज्ञान की परिभाषा, मनोविज्ञान में अनुसंधान के तरीके, बाल विकास की मूल अवधारणाएं, आनुवांशिकता और पर्यावरण। इसी तरीके से आप अगर टॉपिक्स देखेंगे तो ये देखिएगा ढेर सारे टॉपिक्स हैं जो कि इसमें दिए गए हैं और टोटल 45 चैप्टर्स हैं, मतलब काफ़ी ह्यूज अमाउंट ऑफ कंटेंट है जो कि सर ने इसमें शामिल किया है। और मुझे लगता है कि इतना पढ़ने के बाद ऐसा कोई एग्ज़ाम नहीं होगा जिसमें पेडागॉजी बाहर चली जाए, मुझे नहीं लगता है, क्योंकि इतना सारा कवर करने के बाद। मुझे इस किताब में सबसे अच्छी चीज़ जो लगी वो ये है बाइलिंगुअल।
एक तरफ आपको इंग्लिश मीडियम मिल जाएगा, एक तरफ हिंदी मीडियम मिल जाएगा। तो ये बहुत ही प्यारी चीज़ है इस किताब में, जो कि मैंने अदर किताबों में देखी है तो ऊपर हिंदी करते हैं, नीचे इंग्लिश करते हैं, ऐसे करके रहती है। बट ये पैरेलल वाला बहुत अच्छा सिस्टम रहता है जो कि सर ने यहाँ पर किया हुआ है और बहुत अच्छे ढंग से लिखी गई है। फॉन्ट भी इसका काफ़ी बड़ा है, आप इस फॉन्ट में ज़रा सा भी आपको दिक्कत नहीं आएगी। मुझे नहीं लगता है कि इस फॉन्ट में आपको कोई भी दिक्कत आएगी। और सबसे अच्छी बात है कि प्रत्येक चैप्टर के बाद कुछ प्रैक्टिस क्वेश्चंस, वो भी बाइलिंगुअल, उसको रखा गया है और ये भी आपको देखने को मिल जाएगा। ये देखिएगा इसमें। अच्छा, इसके जो आंसर्स हैं वो बिल्कुल पीछे, आपको किताब के बिल्कुल पीछे के हिस्से में आप देखेंगे तो पीछे के हिस्से में इसमें आंसर्स दिए गए हैं। ये देखिएगा, ये अलग-अलग आंसर सीट दी गई है पूरी की पूरी प्रतीक सर के द्वारा। ये पूरी की पूरी आंसर की है, ये देखिएगा, है ना। अच्छा, इस किताब में मुझे और भी जो अच्छी चीज़ें मिली उसमें तो एक तो ये है कि किताब और उनके ऑथर्स के बारे में जानकारी है। साथ ही साथ मुझे जो बहुत अच्छी चीज़ लगी मेरे हिसाब से, इसमें देखो एजुकेशनल ओरिजिनेटर कौन है, फादर फाउंडर कौन है, ये मतलब वन लाइनर क्वेश्चंस जो आते हैं उनका सारांश है। और ये सबसे अच्छी चीज़ मुझे लगी है ये वाली, जिसमें कुछ इंपॉर्टेंट कोटेशंस सर ने दिए हैं। बहुत अच्छे अच्छे कोटेशंस हैं, आप इनको याद कर सकते हो। जैसे कि भगवत गीता में लिखा है कि ज्ञान से पृथ्वी पर कुछ भी शुद्ध नहीं है। तो ये बहुत सारी चीज़ें इसमें ऐसी शामिल करी हैं सर ने। जीन पियाजे हैं, चाणक्य क्या कहते हैं कि एक शिक्षित व्यक्ति हर जगह सम्मानित होता है, शिक्षा सौंदर्य और यौवन को भी पराजित कर देता। तो बहुत बेहतरीन चीज़ें हैं जो इसके अंदर रखी है। मुझे लगता है कि इसको पढ़ने के बाद आप एक अच्छे अध्यापक अवश्य बन जाएंगे और ये ज़रूर मुझे लगता है। और साथ ही साथ इसमें लास्ट ईयर के क्वेश्चंस को भी शामिल किया गया है। नेशनल एजुकेशन पॉलिसी पर काफ़ी गहराई से रिसर्च करके लिखा गया है, काफ़ी अच्छे तरीके से उसमें क्या सामान्य सुधार किए गए हैं, पहले शिक्षा क्या होती थी, भाषा शिक्षण में क्या चेंज है, ये सारी चीज़ों को इसमें शामिल किया गया है। तो मुझे लगता है कि ये किताब आपको बिना ज़्यादा कुछ और चीज़ें किए ख़रीद लेनी चाहिए। बहुत ही ज़बरदस्त किताब है, बहुत ही बेहतरीन किताब है और मुझे लगता है साइकोलॉजी के इतिहास में एक नया कीर्तिमान स्थापित अवश्य करेगी। और प्रतीक सर को मेरी तरफ से बहुत सारी शुभकामनाएं। जाइए तुरंत इसको परचेस करिएगा, अमेज़ॉन पर आपको उपलब्ध है। Thank you.